हेलो गाइज वेलकम अगरेंट टेकनिकल फ्रेंड तो गाइज आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से जो है आप अपने विंडो टेन को आटोमेटिक रिपेर का यूज करके रिपेर कर सकते हैं तो गाइज सबसे पहले तो यह बता देता हूं मैं कि आप इसका यूज करके किस चीज को रिपेर करोगे मतलब आपके लैप टॉप या फिर आपके विंडो में जो है कौन कौन सा प्रॉब्लम आ रहा है तब तो आप रिपेर करोगे पहले आपको तो प्रॉब्लम जान लो कि आ रही है या फिर जो रिबूट लूप जो है ऑटमेटिक वग कर रहा है तो इन सभी प्रॉब्लम को आप खतम कर सकते हो ओटमेटिक रिपेर का यूज करके ऐसा फंसन जो है विंडो टेन में दिया गया है तो इसका यूज हम लोग करके जैंसली प्रॉब्लम का जाना है बट इससे पहले में आपको बताना चाहूंगा अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज हमारे सब्स्क्राइब कर लिए ताकि अब्लिए जो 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 अच्छी वीडियो आती है वो आप तक आसानी पहुंच पार रोट प्लीज गाईज इस वीडियो को लाइक उसके बाद यहां से आप settings लिए तो दोस्तो setting लिए पकलक करने के बाद यहाँ पर आपको update and security का option लेता हूं लिए यहां से मैं इस óper click कर लिता हूं और यहां क्या करना है यहां पर देखिए मैं बहुत साथ बहुन जला रहता है तो उसमें आपको recovery नजलारा हो यहां फिर Advanced Setup, Advanced Setup में आपको restart का option मिल रहागा, तो यहां से आपको करना है restart, इसे आप क्लिक करोगे तो आपका PC जो है restart हो जाएगा, तो चलिए मैं इस पर click कर देता हूँ, तो दोस्तों इसकी method से मतलब इसकी helps जो है आप अपने PC का जो है, मतलब आपको जो जो issue मैंने बता हूँ, तो यहां पर आपको सबसे पहले जाना है travel suit में तो इस पर आपको क्लिक करना है, तो मैंने यह kick कर दिया troublesute मिल जाते हैं, तो इनlungen less sounds, किस पर जाना है missus, और 9 levels, तो इस पर आफको सबसे पहले उसके बाद़ यहांपर इस पर क्लिक करना है तो जैसे आप क्लिक करोगे आपके लैपटॉप में या फिर पीसी में कोई भी प्रॉबबलम होगा तो रिपयर कर देगा इस पर क्लिक करने के बाद यहां देख सकते हैं दोस्तों यह जो विंडो मेरी यह थोड़ी ब्लैंक हो गई है तो इसमें कुछ टाइम लगेगा आप देख सकते हैं यह रिस्टार्ट हो रही है फिर से से पासवर्ड इंपना पासवर्ड मतलब आपना आउटलिक का पास वर्ड़ मतलब Microsoft account का password जो भी है यहाँ पर मैं डाल दे रहा हूँ अगर आपके PC में कोई password लगा हुआ नहीं है तो प्लीज मत डाल यह password अगर लगा हुआ तो आपको डाल ला होगा तो गाइस यहाँ देख सकते हैं आप मैंने password fill up कर लिया है उसके बाद यहाँ पर simply continue पर हम लोग क्लिक कर देंगे तो यह देखिए फिर से restart हो रही है मेरी PC आपको मैंने बताया ना यह several time restart होगा तो प्लीज आप यह सब प्लीज करने से पहले एक बाद जरूर चेक कर लें कि आपका PC जो है फुली चार्ज है यह नहीं यह फिर अगर नहीं है तो उसमें चार्जर से connect उसे कर लें ताकि करते ताम मतलब यह सबी प्रॉब्लम को solve करते ताम आपका PC सट्डाउन नहीं हो जाए तो इसलिए मैं आपको ऐसा बता रहा है तो यहां आप देख सकते हैं जैसे यहां पर एक लिखके आ गया है कि यहां पर देख सकते हैं उसकी जो है लोकेशन यहां पर दी गई है तो इस तरह से वर्ट करता है तो आई होप गाईज जो है आपकी साड़ी प्रॉब्लम सौल्व हो गई हो गाईज अकर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए और हमारे च अच्छी वीडियो आती है वह आप तक आसानी से पहुंच पाई है तो आज के लिए इतना है मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाद